नमस्कार दोस्तों, Online Study Kingdom चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आने वाली वीडियो कोई भी अपडेट्स आपको मिलती रहे और कोई भी वीडियो आप मिस ना करें। आज की इस वीडियो में है most important topic, trending topic Swachh Survekshan report 2020 से आने वाले एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करेंगे। ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आइए स्टार्ट करते हैं। ये ऐसे क्वेश्चन आंसर्स बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होते, चाहे UPSC प्रीलिम्स हो, स्टेट पीसीएस हो या अदर सेंट्रल गवर्नमेंट कोई भी एग्जाम हो। आने ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको स्टेट पीसीएस खासकर यूपी वाले जो एग्जाम आने वाले हैं, चाहे आरओ हो चाहे पीसीएस प्रीलिम्स 2020 जो कि 11 अक्टूबर को होने वाला है, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन आंसर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट 2020 कौन जारी करता है? आपके ऑप्शन है गृह मंत्रालय, मानव संसाधन मंत्रालय, केंद्रीय आवास एवं शहरी मामलों का मंत्रालय, NITI Aayog। What is correct answer? The correct answer is guys केंद्रीय आवास एवं शहरी मामलों का मंत्रालय स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट जारी करता है। क्वेश्चन नंबर दो, swachh bharat abhiyan की शुरुआत कब हुई थी? आपके ऑप्शन है 2012 में, 2014 में, 2016 में या 2015 में। What is correct answer? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी 2014 में। स्वच्छ भारत मिशन या swachh bharat abhiyan या क्लीन इंडिया मिशन जो ये कंट्री वाइड इसका जो कैंपेन हुआ था मोदी जी ने 2014 में लॉन्च किया था। ये 2014 में 2 अक्टूबर, 2 अक्टूबर को 2014 गांधी जी की जयंती होती 2 अक्टूबर को, उस दिन जो है ये मिशन को जो है वो लॉन्च किया गया था। और इसका जो टारगेट था कि 2014 से लेकर के 2019 तक एलिमिनेट करना है open defecation and improvement solid waste management, चाहे वो अर्बन हो या रूरल एरिया हो इंडिया में पूरे। ठीक है, next question, question number three, Swachh Bharat Abhiyan का स्लोगन क्या है? देश स्वच्छ तो सभी स्वच्छ, या ऑप्शन नंबर बी एक कदम स्वच्छता की ओर, ऑप्शन नंबर सी हमारा देश सबसे स्वच्छ, या ऑप्शन नंबर डी हम स्वच्छ तो देश स्वच्छ। What is correct answer? इसका जो करेक्ट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी एक कदम स्वच्छता की ओर। गांधी जी के चश्मे के नीचे लिखा होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, केंद्रीय आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री कौन है? आपके ऑप्शन है रमेश पोखरियाल, डॉक्टर हरदीप सिंह पुरी, डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह, अनुराग ठाकुर। बताइए।
आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री कौन हैं? केंद्रीय आवास एवं, तो ये इसके जो राइट आंसर है, इसके जो मंत्री हैं स्वतंत्र प्रभार राज्य, वो हैं आपके Hardeep Singh Puri. Question number five, Swachh Survekshan 2020 report के अनुसार सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 रिपोर्ट के अनुसार सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? जो भी रिपोर्ट जारी हुई है, तो सबसे स्वच्छ शहर आपके ऑप्शन है इंदौर मध्य प्रदेश, सूरत गुजरात, नई मुंबई महाराष्ट्र या ऑप्शन नंबर डी चंडीगढ़। इसका जो करेक्ट आंसर वो क्या है? इसका जो राइट आंसर है गाइस वो है इंदौर मध्य प्रदेश का। नंबर एक पे इसकी रैंक है, नंबर दो पे आपको मिलेगा सूरत, नंबर तीसरे पे जो रैंकिंग है वो नई मुंबई की है, जबकि अगर चंडीगढ़ की बात की जाए तो इसकी जो रैंक है वो आठ है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number six, question number six आपके सामने है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 रिपोर्ट के अनुसार कौन सा शहर लगातार लगातार चौथी बार टॉप स्थान पर रहा है? What is correct answer? आपके ऑप्शन है इंदौर, भोपाल, मुंबई, चंडीगढ़। लगातार टॉप स्थान पे बात की जा रही है, टॉप पे लगातार टॉप, इस बार उसने टॉप किया ही है इंदौर ने, तो लगातार इस चार बार जो है वो इंदौर टॉप किया। इसका जो राइट आंसर है वो है option number A Indore. Next question number seven, Swachh Survekshan 2020 report के अनुसार सही मिलान चुनना है आपको। शहर दे रखे हैं और उनकी स्वच्छता रैंक है आपके सामने, जैसे कि दे रखा है कि नई मुंबई की रैंकिंग तीसरी है, सूरत की जो रैंकिंग वो दूसरी है, इंदौर की रैंकिंग फर्स्ट है और विजयवाड़ा की रैंकिंग फोर्थ है। तो आपके ऑप्शन बताना है कौन से ऑप्शन इसमें सही है। आपके ऑप्शन है एक और दो, दो और तीन, एक और तीन या all of the above. What is right answer? तो अभी हम पढ़ के आए हैं कि जो इंदौर की रैंकिंग है वो फर्स्ट है और सूरत की रैंकिंग दूसरी है, नई मुंबई की रैंकिंग तीसरी है, ये तो हम पढ़ के आए, अभी देख के आए हैं। और विजयवाड़ा की जो रैंकिंग है वो रैंकिंग जो है वो चौथी ही है। तो इस तरह all of the above is right answer है, all of the above is right answer. Next question, question number eight आपके सामने है। किसने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 रिपोर्ट का पांचवां संस्करण, कौन सा है? पांचवां संस्करण जारी किया है।
आपके ऑप्शन है रामनाथ कोविंद माननीय राष्ट्रपति जी, नरेंद्र मोदी माननीय प्रधानमंत्री जी, राजनाथ सिंह माननीय डिफेंस मिनिस्टर और ये डॉक्टर हरदीप पुरी हैं आपके सामने। तो कौन ये कॉन्फ्रेंस के जरिए स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट जो है वो जारी किया है, बताइए। तो स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट जो जारी करता है वो है नरेंद्र मोदी जी। प्रधानमंत्री जी ने जो है वो कॉन्फ्रेंस के जरिए रिपोर्ट जो है वो जारी की। Next question number 9, Swachh Survekshan 2020 report के अनुसार स्वच्छता में सबसे निचले पायदान पर कौन सा शहर है? कौन सा शहर है? ठीक है, आपके ऑप्शन है मुंगेर, पटना, कानपुर, बिलासपुर। तो ये सबसे निचले यानी स्वच्छता रैंकिंग में नंबर एक पे इंदौर था, नंबर एक पे इंदौर था। तो सबसे लास्ट यानी सबसे गंदा बताइए, तो सबसे गंदा जो निचले पायदान सबसे गंदा है वो है आपका कौन सा सिटी? तो वो आपकी जो सिटी है वो है ऑप्शन नंबर बी पटना। कौन सा है? Option number B Patna. Patna is right answer. सबसे गंदा शहर है, सबसे स्वच्छ Indore. Question number ten, question number ten आपके सामने है, खासकर यूपी में होने वाले एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है ये। स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश के शहरों की रैंकिंग का कौन सा मिलान सही है, आपको बताना है। जैसे क्या लखनऊ की रैंक 12 है, गाजियाबाद की रैंक 19 है स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट में, कि प्रयागराज की 20 है, इस तरह आपको बताना है। और ये शहर जो इंदौर है, ये लखनऊ, गाजियाबाद, ये सब मोर देन जो है वो इनकी जो पॉपुलेशन है वो 10 लाख से अधिक है, उनमें जो है इनकी रैंकिंग की गई है। तो आपको बताना है क्या इसमें कौन सा ऑप्शन वो सही है आपका, क्या रैंकिंग जो दे रखी वो सही है, 1 एंड 2 सही है, 2 एंड 3 सही है, 1 एंड 3 सही है, या all of the above is correct. What is correct answer? तो इनकी जो रैंकिंग है गाइस, वो इनकी जो रैंकिंग है वो बिल्कुल सही है कि लखनऊ की रैंकिंग 12 है, गाजियाबाद की रैंकिंग 19 है और प्रयागराज की रैंकिंग 20 है। तो इसको हम याद रखेंगे 12, 19, 20 और इसका जो है एल जी पी किस तरह कर सकते हैं, एल जी पी, एल से लखनऊ, जी से गाजियाबाद और पी से प्रयागराज। 12, 19, 20 रैंकिंग है। ये 19 20 पास पास है, गाजियाबाद और प्रयागराज पास पास, ठीक है। लखनऊ की रैंकिंग जो है 12 है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर आप 11 आप आपको बताना है। अभी जो बता रहे थे वो थी सिटी की, अब यहाँ पे आ रहा है राज्य की रैंकिंग। कौन सा स्टेट जो है वो नंबर 1 पे है स्वच्छता रैंकिंग में, आपको बताना है।
Swachh Survekshan 2020 report के अनुसार 100 शहरों से अधिक, यानी ऐसे राज्य, ऐसे राज्य जिनमें 100 से अधिक शहर हैं और मोर देन उनकी जो पॉपुलेशन है वो 100 यूएलबी है। राज्यों की, राज्यों की रैंकिंग आपको बताना है। जैसे कि रैंक दे रखा है आपके सामने, रैंक है, रैंक 1 पे क्या छत्तीसगढ़ है, और रैंक 2 पे क्या महाराष्ट्र है, रैंक 3 पे क्या मध्य प्रदेश है, और रैंक 7 क्या उत्तर प्रदेश की, खासकर यूपी वाले ध्यान देंगे। तो मोर देन 100 यूएलबी, ठीक है, और ये 100 यानी ऐसे राज्य जिनमें, ऐसे राज्य जिनमें शहरों की जो संख्या है वो 100 से अधिक है, तो कौन से राज्य जो है वो नंबर 1 पे है स्वच्छता में? आपके ऑप्शन है 1 and 2, 2 and 3, 1 and 3 या all of the above is correct. इसका जो राइट आंसर है गाइज वो है नंबर 1 पे छत्तीसगढ़ है, बिल्कुल सही है। नंबर 2 पे महाराष्ट्र है, बिल्कुल सही है। नंबर 3 पे मध्य प्रदेश है, बिल्कुल सही है। लेकिन जो उत्तर प्रदेश की रैंकिंग क्या वो 7 है? हाँ, ये भी बिल्कुल सही है। इस तरह जो है all of the above, all of the above is correct. Option number D is right answer. Next, Swachh Survekshan 2020 report के अनुसार 100 शहरों में, यानी जो यहाँ पे 100 शहरों में बात की जा रही है और लेस देन 100 यूएलबी यानी 100 शहरों से कम ऐसे स्टेट, अभी हम पढ़ के आए क्वेश्चन आंसर कि 100 शहरों से अधिक राज्य वाले, नंबर 1 पे क्या था छत्तीसगढ़, दूसरे नंबर पे क्या था आपका महाराष्ट्र, तीसरे पे मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की रैंकिंग साथ ही, खासकर यूपी वाले ध्यान देंगे, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है आपका ये 100 शहरों से कम वाले राज्य हैं। यहाँ पे क्या आपको बताना है कि झारखंड की रैंकिंग 1 है, हरियाणा की रैंकिंग 2 है, उत्तर प्रदेश की उत्तराखंड की रैंकिंग 3 है और सिक्किम की रैंकिंग 4 है। आपको मत बताना है क्या ये सही है। आपके ऑप्शन है 1 and 2, 2 and 3, 3 and 4 या all. What is correct answer? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है नंबर 1 पे झारखंड नंबर 1 रैंकिंग है, ठीक है बिल्कुल। हरियाणा की रैंकिंग दूसरी है, बिल्कुल ठीक है। उत्तराखंड की रैंकिंग तीसरी है, बिल्कुल ठीक है। सिक्किम की रैंकिंग फोर्थ है, बिल्कुल ठीक है। इस तरह इसका जो करेक्ट आंसर है गाइज वो है all of the above is correct. Next question number 13, Swachh Survekshan 2020 report के अनुसार गंगा किनारे बसे शहरों में सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है? Most most important, most most important question.
स्वच्छ शहरों में 2020 रिपोर्ट के अनुसार गंगा किनारे बसे शहरों में, गंगा किनारे बसे शहरों में सबसे स्वच्छ शहर कौन सा है, आप बताइए जल्दी। तो सबसे स्वच्छ शहर कौन से हैं? आपके ऑप्शन है Munger, option number B Kanpur, option number C Varanasi, option number D Prayagraj. What is correct answer? इसका जो करेक्ट आंसर है गाइस वो है वाराणसी। कौन सा ऑप्शन? वाराणसी जो है वो सबसे स्वच्छ पे है और नंबर एक पे वाराणसी है, नंबर दो पे जो है वो कानपुर है और नंबर तीन पे जो है वो मुंगेर है बिहार का। ठीक है, एक दो और तीन रैंक याद रखिए खासकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, swachh survekshan 2020 report के अनुसार उत्तर प्रदेश के किनारे कितने टाउन हैं? और ये कौन से टाउन की बात की जा रही है? ये गंगा टाउन की बात की जा रही है। कितने गंगा टाउन हैं? तो कितने गंगा टाउन हैं? आपके ऑप्शन है सोलह, इक्कीस, अट्ठारह, चालीस। swachh survekshan Report 2020 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किनारे कितने गंगा टाउन है आपको बताना है। आपके ऑप्शन है सोलह, इक्कीस, अट्ठारह और चालीस। सोलह, इक्कीस हैं कि अट्ठारह हैं कि चालीस हैं, कौन सा होगा इसका करेक्ट आंसर? तो गंगा टाउन जो है उत्तर प्रदेश के वो इक्कीस हैं, ठीक है। और ये चालीस जो हैं वो आपके वेस्ट बंगाल के हैं और अट्ठारह जो है बिहार के हैं, जबकि इक्कीस जो है ये उत्तर प्रदेश का ही है और ये सोलह जो है ये सोलह आपके यूके यानी उत्तराखंड है, ये यूपी में है इतने टाउन, और ये बिहार का है आपका बिहार बिहार, और ये आपका वेस्ट बंगाल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह, swachh survekshan का पहला संस्करण कब जारी हुआ? मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पहला संस्करण, अगर आपको मालूम है कि 2020 में कौन सा संस्करण है तो आप इसको क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो आपके ऑप्शन है कि पहला संस्करण कब जारी हुआ था, 2015 में, 2016 में, 2012 में या 2010 में। What is correct answer? तो इसका जो करेक्ट आंसर गाइस वो है ऑप्शन नंबर बी 2016 में, क्योंकि 2020 में सब समझ रहे हैं कि पांचवा संस्करण जारी हुआ है। 2016 एक, 2017 दो, 2018 तीन, 2019 चार और 2020 में पांचवा संस्करण हो गया। Next question, question number 16, Swachh Survekshan का पहला संस्करण 2016 में जो जारी हुआ था का सबसे स्वच्छ शहर कौन था?
बताइए व्हाट इज करेक्ट आंसर इसका। इस समय जो पांचवा संस्करण जारी हुआ नंबर वन पे इंदौर है, लेकिन जो सबसे पहले रिपोर्ट 2016 में जारी हुई थी उस समय कौन सा शहर टॉप किया था? आपके option Indore, Mysore, Bhopal. What is correct answer? क्या इंदौर ही है उस समय? बताइए व्हाट इज करेक्ट आंसर. इसका जो करेक्ट आंसर है गाइज वो है option number C, Mysore. Mysore जो है पहली बार में टॉप पे था। Next question, question number seventeen. Question number seventeen है कि swachhta survekshan 2020 रिपोर्ट के अनुसार भारत की सबसे स्वच्छ छावनी किसे घोषित किया गया है? सबसे स्वच्छ छावनी की बात की जा रही है, कैंटोनमेंट, ठीक है। सबसे स्वच्छ छावनी कौन सी है आपको बताना है। आपके ऑप्शन है जालंधर छावनी, दिल्ली छावनी, मेरठ छावनी, वाराणसी छावनी। व्हाट इज करेक्ट आंसर बताइए गाइस, करेक्ट आंसर क्या है इसका? तो इसका जो करेक्ट आंसर है नंबर वन पे कौन सा है कंटोनमेंट, बताइए। तो नंबर वन पे अगर बात करें तो नंबर वन पे जो है आपका जालंधर है। कौन सा है? Jalandhar, that is option number A. Option number A is correct. Number one पे जालंधर है, नंबर दो पे आपकी दिल्ली रैंकिंग है दो पे, और तीसरे पे जो है मेरठ की है। अगर वाराणसी की बात की जाए तो वाराणसी की रैंकिंग जो है वो पाँच नंबर है, पाँचवीं है, ठीक है। वाराणसी पाँचवें पे है, मेरठ की तीसरी है, दिल्ली की नंबर दूसरी है, और छावनी जालंधर जो है वो टॉप पे है सबसे स्वच्छ छावनी में। खासकर यूपी एग्जाम के लिए अगर बात की जाए तो यूपी अगर पूछे कि नंबर टॉप वन पे कौन सी छावनी है तो वो है मेरठ। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, swachh survekshan 2020 रिपोर्ट के अनुसार भारत की सबसे स्वच्छ छावनी निचले पायदान पर किसे घोषित किया गया है? यानी नंबर टॉप पे जो है वो आपका जो है जालंधर कैंट था, लेकिन सबसे निचले पायदान पर कौन है ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है अजमेर छावनी, बरेली छावनी, मथुरा छावनी और ऑप्शन डी तो नहीं है, सॉरी इसके लिए। ऑप्शन डी एक और ले लो आप, ऑप्शन डी ले लो आप, दानापुर कर देते हैं, ठीक है। ऑप्शन डी आपके पास हो गया Danapur, Danapur, sorry guys Danapur. Number एक अजमेर छावनी, दूसरे बरेली है, तीसरे पे मथुरा है, और नंबर लास्ट पे कौन सी है? दानापुर, डी है आपके ऑप्शन, ठीक है। तो इसमें आपको बताना है ऑप्शन के हिसाब से कौन सा आपका करेक्ट आंसर होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा गाइस वो है आपका जो है लास्ट जो है वो दानापुर ही है, ठीक है। ऑप्शन डी इज करेक्ट है, डी, ठीक है, डी जो है वो करेक्ट है, दानापुर है। दानापुर कहाँ है? दानापुर जो है ये पटना में है, ठीक है, पटना सिटी के अंदर छावनी है ये दानापुर। और दाना आप जानते हैं कि पटना जो शहर है वो सबसे निचले पायदान पे है, वहीं की ये छावनी है, वहीं की ये छावनी है दानापुर।
दानापुर। ओके, दानापुर याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उन्नीस, वर्तमान में swachh bharat abhiyan के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? चलिए बताइए भाई, ब्रांड एम्बेसडर कौन है वर्तमान में? आपके ऑप्शन है अक्षय कुमार, विद्या बालन, अमिताभ बच्चन, अनुष्का शर्मा। चार ऑप्शन है, आपको बताना है कौन हो सकते हैं आप। Akshay Kumar, Vidya Balan, Amitabh Bachchan, Anushka Sharma. Only one, only two, only three या ओनली टू एंड फोर, यानी विद्या बालन और अनुष्का शर्मा। क्या करेक्ट आंसर है इसका बताइए। swachh bharat abhiyan के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो इसका करेक्ट जो आंसर है वो है option number C, Amitabh Bachchan जो है ब्रांड एम्बेसडर है वर्तमान में swachh bharat abhiyan के। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दो अक्टूबर 2020 को गांधी जी की कौन सी जयंती मनाई जाएगी बताइए। आपकी ऑप्शन है एक सौ पचासवीं, एक सौ इक्कीसवीं, एक सौ इक्यानवीं या एक सौ चौवनवीं या एक सौ बावनवीं। What is correct answer? तो इसका जो करेक्ट आंसर है गाइज वो है ऑप्शन नंबर बी, एक सौ इक्यानवीं जयंती मनाई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, 2020 में swachh survekshan रिपोर्ट जारी की गई, ये कौन सा संस्करण है? ये अभी हमने बताया कौन सा संस्करण था। चलिए बताइए आप, ऑप्शन ए फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स्थ या सेवन्थ, कौन सी है बताइए आप। चौथी है, पांचवी है, छठी है या सातवीं है? इसका जो करेक्ट आंसर हो गया वो है पांचवी रिपोर्ट है ये, और पहली जो थी वो 2016 में जारी हुई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22, अगस्त 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जारी रिपोर्ट जो कि 28 दिनों में इसका सर्वेक्षण पूरा किया गया था। दिन भी याद रख सकते, कभी कभी फैक्ट्स भी पूछ लेते छोटे मोटे एग्जामों में, खासकर UPPCS हो खासकर पूछ ही लेते हैं। तो 28 दिनों में ये सर्वेक्षण पूरा किया गया था और ये कितने शहरों का सर्वेक्षण किया गया था ये बताइए आप। आपके ऑप्शन है तीन हज़ार दो सौ पैंतीस, चार हज़ार, चार हज़ार दो सौ बावन या चार हज़ार दो सौ बयालीस। कितने शहरों का सर्वेक्षण किया गया है? What is correct answer? तो 2020, 2020 जो swachh survekshan रिपोर्ट थी उसमें टोटल जो है option number D is correct, total जो है चार हज़ार दो सौ बयालीस यानी फोर्टी टू फोर्टी टू, बयालीस बयालीस नंबर याद है, ठीक है, बयालीस बयालीस, ये इतने शहरों की गई। अगर छावनी की बात की जाए तो बासठ छावनी की जो है वो सर्वेक्षण किया गया था। और नंबर वन पे जालंधर कैंट था, हमने देखा था, और नंबर जो लास्ट थी सबसे गंदी वो दानापुर थी, ठीक है।
और इसी के साथ ये क्वेश्चन जो है हम समाप्त करते हैं, क्वेश्चन आंसर की सीरीज समाप्त होती है यहाँ पे। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात और वो बता देता हूँ कि नंबर एक पे जो इंदौर है वो more than more than ten more than ten lakh की जो पॉपुलेशन है उन शहरों में जो है वो नंबर एक पे है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ लेस देन मतलब लेस देन टेन लाख की अगर पॉपुलेशन में शहरों की बात की जाए तो कौन सा शहर है वो बताइए अगर, तो वो याद रखना दोस्तों, वो जो शहर है वो है अंबिकापुर, ठीक है। अंबिकापुर कौन सा शहर है? अंबिकापुर, ठीक है, छत्तीसगढ़ का, ठीक है। इस शहर ने जो है वो टॉप किया है लेस देन टेन लाख की पॉपुलेशन में, और मोर देन टेन लाख में इंदौर है ही, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट बात थी। और इसी के साथ हम इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you guys.